दुर्घटना एक ऐसी घटना है जिसकी खबर अगर लोगों तक पहुंचे तो वह कभी भी लोगों को खुश नहीं करती है। वह हमेशा एक उदासी लेकर आती है, गम लेकर आती है, दुख लेकर आती है। हाल ही में एक दुर्घटना हुई है पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग के पास में, और उस रेल दुर्घटना में कई लोग मारे गए, कई लोग घायल हुए। यह मानव जिसका इतिहास हजारों लाखों साल का रहा है, जिसने बड़ी-बड़ी चुनौतियों से अपने आप को पार करके आगे बढ़ाया है, तो यह रेल दुर्घटना भी उसमें से एक बड़ी चुनौती है और जिससे निपटने के लिए अब लगातार मानव लगा हुआ है। तो क्या वह चुनौतियां हैं, किनसे निकलने की अभी ज़रूरत है, कैसे इससे निकला जा सकता है, इसे हम जानेंगे आज की इस घटना, इस खबर के माध्यम से। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे चर्चा के बिंदु क्या होने वाले हैं। पहला यह है कि खबर क्या है, फिर कि चर्चा में क्यों है, फिर कवच प्रणाली क्या है, क्योंकि कवच प्रणाली उस प्रणाली के बारे में कहा जा रहा है कि वह रेल दुर्घटनाओं को रोक सकती है। फिर उसके बाद कैसे बचाता है या दुर्घटना से, यह बात हम समझेंगे। फिर उसके बाद अभी भी क्यों रेल दुर्घटनाएं हो रही हैं अगर कवच प्रणाली यह आ चुकी है भारत में या भारत में विकसित हुई है तो। फिर पिछले दशक में कुछ बड़ी-बड़ी घटनाएं हुई हैं, हम पूरे दशक की तो नहीं लेकिन कुछ घटनाओं को लेंगे जो अभी हाल ही में बीती हैं, हमें याद भी हैं, और उसके बाद एक अभ्यास प्रश्न। तो देखिए, खबर है, जैसा मैंने आपसे बताया था, पश्चिम बंगाल में 17 जून यानी कि अभी सोमवार को सुबह एक दुर्घटना होती है और यह दुर्घटना दार्जिलिंग में New Jalpaiguri स्टेशन है उसी के पास में हुई थी, जिसमें कि एक मालगाड़ी थी जो सियालदाह जाने वाली थी और एक Kanchanjunga Express थी। तो Kanchanjunga Express रेड सिग्नल पे खड़ी हुई थी और पीछे से मालगाड़ी आती है और उनके बीच में टक्कर होती है और इस प्रकार से आप देखें तो कंचनजंघा जो एक्सप्रेस है उसके डब्बे किस तरह से इस मालगाड़ी के इंजन के ऊपर आ गए और इस दुर्घटना से कई लोगों की मृत्यु भी हो गई। तो यह सवाल खड़े करती है Kavach System पर, और Kavach System पर इस प्रकार से एक चर्चा शुरू हो जाती है कि Kavach System वह सिस्टम था जिसके बारे में पिछले एक दो साल में बड़ी बातें हुई कि रेल दुर्घटना भारत में होगी नहीं, लेकिन फिर भी अब क्यों हो रही है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Kavach System है क्या। Kavach System देखिए 2012 की बात है, अनुसंधान डिजाइन और मानक संगठन आरडीएसओ द्वारा विकसित किया गया था, इसकी शुरुआत हुई थी और उस दौरान इसे किस नाम से जाना जा रहा था, traffic collision avoidance system, और इसका मकसद ही यही था। देखिए यह किस प्रकार का सिस्टम है, TCAS, traffic collision avoidance system का सीधा मतलब यह है कि जो ट्रेन है उनकी दुर्घटनाएं ना हो, उनकी टक्कर ना हो, कोई ऐसी स्थिति ना बने जिसके जान माल का नुकसान हो। इसी के लिए पूरा का पूरा सिस्टम बनाना शुरू किया गया 2012 में, और 2012 तक के बाद 22 तक में यह विकसित भी हो गया।
अब इसको बनाने के क्रम में यह बात जानना जरूरी है कि यह किस प्रकार की प्रणाली में कार्य करता है। यह स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली पर काम करता है और देश में ही विकसित है, इसीलिए राष्ट्रीय की बात हो गई। एटीपी ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन प्रणाली पर काम करता है, मतलब कि यह खुद से चीजों को समझता है, देखता है और उसके अनुसार अगर जब इसे लगता है कि यहाँ पर उसे कुछ कार्य अपनी तरफ से करना चाहिए सेफ्टी के लिए, तो यह प्रणाली अपने आप वह कार्य करता है। तो यह सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल चार पर काम करता है, ये एक मानक है। देखिए, सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं, लेवल वन, टू, थ्री, फोर। तो जब इस मानक पर कोई प्रणाली डेवलप की जाती है तो इसका मतलब होता है, जैसे लेवल अगर चार मैंने बता दिया तो लेवल चार पर यह प्रणाली है, इसका सीधा मतलब यह है कि दस हजार साल में एक बार ही कोई त्रुटि होगी। ये इस प्रकार की प्रणाली है, यानी कि यह बहुत ही बेहतर प्रणाली है कि दस हजार साल में सिर्फ एक बार कोई गलती इस प्रणाली में हो सकती है। तो अगर यह इतनी बेहतर है तो अभी क्या समस्या है उसको समझते हैं। देखिए, अभी इसमें सारी खूबियां ही खूबियां हमें दिखाई देंगी, समस्या इस प्रणाली में नहीं है, समस्या कहीं और है। प्रणाली को देखिए, प्रणाली में देखिए क्या है, यह अपने आप में इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का एक पूरा का पूरा संयोजन है। अब यहाँ पे क्या होता है कि रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन उपकरण लगाए जाते हैं, तो पूरा का पूरा सेट होता है, यानी कि ये पूरा काम किस पे होगा, रेडियो फ्रिक्वेंसी पे होगा। रेडियो फ्रिक्वेंसी को पढ़ा जाएगा, उसके आधार पर डेटा एनालाइज किया जाएगा, उसके आधार पर एक्टिविटी होगी। तो ये उपकरण लगेंगे कहाँ कहाँ पे उसको समझिए इस चित्र के माध्यम से। तीन जगह पे उपकरण होते हैं। एक तो जो locomotive होता है, यानी कि जो इंजन का डब्बा जहाँ पे केबिन होता है, जहाँ पे ट्रेन को चलाने वाला बैठा होता है, एक यहाँ पे लगता है। उसके अलावा जो ट्रैक होता है वहां पर भी रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन रीडर लगाया जाता है। तो ट्रैक पर रीडर रहेगा और उसके बाद केबिन में रहेगा चालक के, और उसके अलावा जो स्टेशन होगा, इस Kavach System का एक अपना एक स्टेशन है, उस स्टेशन से ये सारा का सारा डेटा कैसे हर जगह से आ जा रहा है, तो देखिए हर जगह जो सिस्टम आ रहा है जा रहा है वो रेडियो कम्युनिकेशन हो रहा है, रेडियो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से। तो इन दो ट्रेनों के बीच में भी रेडियो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से पता चलेगा कि ये एक दूसरे से अगर पास आ रही हैं तो एक दूसरे को जानकारी दे पाएंगी और Kavach System एक्टिव हो जाएगा। और अगर Kavach System जब एक्टिव होगा तो इसका मतलब क्या है, यानी कि Kavach System दुर्घटना से हमें बचाएगा कैसे, ये बात क्या है। दरअसल इसका मतलब ये हुआ, एक एक पॉइंट से समझते हैं। सबसे पहली बात कि मान लीजिए कि जो चालक है, जो ट्रेन चला रहा है, उसने किसी सिग्नल को नज़रअंदाज कर दिया, जैसे कोई रेड सिग्नल था और नज़रअंदाज कर दिया, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि यह ट्रेन चालक को चेतावनी जारी कर देगा। अगर उसके बाद भी ट्रेन नहीं रुकती है तो यह ब्रेक भी लगा देगा।
ये अपने आप ये सिस्टम ही है जो ब्रेक लगा देगा, चालक भी नहीं लगाएगा तब भी। उसके अलावा यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए कि एक ही ट्रैक पर दो ट्रेनें एक दूसरे से आसपास मिलने वाली है, मतलब कि बहुत कम दूरी पे आ गई हैं और ऐसा लगता है कि टक्कर हो सकती है क्योंकि दूरी कम है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, वह डिटेक्ट कर लेगा यह सिस्टम, Kavach System, और उसके बाद रेडियो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से जैसे ही यह डिटेक्ट करेगा तो ऑपरेटर को बताएगा, और ऑपरेटर को बताने के साथ ही ब्रेक पर भी नियंत्रण हासिल करके, यानी कि ब्रेक पर उसका नियंत्रण रहेगा ही, वह ब्रेक लगा सकता है, यानी कि या तो पहले गति कम करेगा फिर ब्रेक लगा देगा। फिर उसके बाद मान लीजिए मौसम अगर खराब है, तो मौसम अगर खराब होता है तो ऐसी स्थिति में भी यह काम करता है, और यह क्या करता है, ट्रेन संचालन के लिए अपनी तरफ से यह अंदाजा देता है कि किस प्रकार से कार्य करे, जैसे कि सिग्नल भेजता है, क्योंकि रेडियो फ्रिक्वेंसी के लिए उपकरण यहाँ लगा हुआ है, तो सिग्नल भेज करके यह अपनी उपस्थिति दर्ज कराता है, और आसपास अगर कोई ट्रेन है तो उसकी उपस्थिति का भी अंदाजा लगता है, जिससे आपातकाल की स्थिति ना हो कोहरे जैसे मामलों में। फिर उसके बाद देखिए, अगर ओवर स्पीड होती है, जैसे कि किसी भी ट्रैक में किसी खास जगह पे अगर स्पीड की कोई लिमिट है और उस स्पीड की लिमिट से कोई ट्रेन ज़्यादा स्पीड से चलती है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि वह ओवर स्पीड कर रही है, और जैसे ही वह ओवर स्पीड करेगी इस Kavach System को यह बात पता चल जाएगा और वह ओवर स्पीडिंग को कम कर देगी, वहां पे ब्रेक लगा देगी। तो ये अपने आप हो रहा है, इसीलिए मैंने क्या कहा, ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन है। तो फिर दिक्कत क्या है, अगर इतनी अच्छी चीजें हैं, दस हजार साल में एक बार त्रुटि होगी, इस स्टैंडर्ड पर यह बना है, तो फिर बात यह है अभी भी दुर्घटना सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि देश का जो रेलवे ट्रैक है वो एशिया का सबसे बड़ा रेलवे ट्रैक है, अड़सठ हजार किलोमीटर का ट्रैक है, और इस अड़सठ हजार किलोमीटर के ट्रैक में सिर्फ डेढ़ हजार किलोमीटर के रूट पर ही Kavach System अभी लग पाया है। अब आप सोचिए कि अड़सठ हजार में डेढ़ हजार पे लग पाया है, तो बाकी में अगर नहीं लगा है और वहां पे फिर वह गुंजाइश बनी रहेगी कि ट्रेनें आपस में टकरा सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए, लागत की बात करें, एक बड़ा कारण बन जाता है। दो कारण हैं जिसकी वजह से दुर्घटनाएं भी हो रही हैं। पहला कारण क्या था कि बहुत लंबा ट्रैक है, और दूसरा कारण क्या है, लागत। शुरुआती लागत तो यह देखी गई थी कि दो करोड़ रुपए एक किलोमीटर पे खर्च होंगे, उसके बाद उस पर कंट्रोल किया गया, नियंत्रण हासिल किया गया और यह पचास लाख रुपए प्रति किलोमीटर की लागत पर आ गया। लेकिन फिर भी आप देखें अड़सठ हजार किलोमीटर के लिए पचास लाख रुपए प्रति किलोमीटर अपने आप में हजारों करोड़ रुपए का खर्चा है। और बात सिर्फ उसकी भी नहीं कि हजारों करोड़ रुपए के खर्चे से चीजें ठीक हो जाएंगी, बात यह है कि एक साथ पूरे ट्रैक पर, पूरे देश के ट्रैक पर कार्य भी नहीं हो सकता है। एक साथ इतना संसाधन एक साथ इस्तेमाल करना मुश्किल है। अब यहाँ पे बात आती है कि फिलहाल के लिए डेढ़ हजार किलोमीटर है।
अगले 2024 की बात करें तो 3000 किलोमीटर का टारगेट रखा गया है कि 3000 किलोमीटर पर Kavach System आ जाएगा, उपकरण लगा दिए जाएंगे। 2025 में भी 3000 किलोमीटर पर ट्रैक लगा दिए जाएंगे, ट्रैक पर Kavach System लगा दिया जाएगा। लेकिन फिर भी कितना होगा, तीन तीन छः और ये सात, साढ़े सात हजार किलोमीटर 2025 के अंत तक में, फिर भी एक लंबा रूट बचेगा। फिर उसके बाद बात आती है जो 2024 में जो ट्रैक लगने वाला था, जो अभी हाल में दुर्घटना हुई है पश्चिम बंगाल में, उस रूट में भी यह ट्रैक लगने वाला था, इस साल के अंत तक वह लग भी जाता, लेकिन उसके पहले यह दुर्घटना हो गई। और भारत में 2012 में Kavach System के लिए एक प्रक्रिया शुरू हुई, इसको बनाने की विकास शुरू हुआ। 2022 में यह बनकर तैयार तो हो गया था, लेकिन इसके पहले भी कोशिशें हुई हैं। इसके पहले एक बार कोशिश यह हुई थी कि जीपीएस के आधार पर ट्रैक करके कोशिश की जाए कि एक दूसरे ट्रेन को सिग्नल दे दिया जाए जिससे आपस में वे टकराए ना। लेकिन उसमें दिक्कत ये हो गई थी, जैसे मान लीजिए कि दो पटरियां हैं इस प्रकार से, एक तरफ से ट्रेन जा रही है और एक तरफ से ट्रेन आ रही है, और जीपीएस सिग्नल ये होता था कि जैसे ही कोई ट्रेन पास में आएगी तो सिग्नल मिल जाएगा, तो ये रुक जाएंगी। लेकिन दिक्कत ये थी कि बगल वाली पटरी में भी कोई ट्रेन पास आती थी तो उसका भी सिग्नल मिल जाता था, तो उससे गलत फहमी भी हो रही थी। तो इससे बेहतर ये नया जो बना वह बेहतर प्रणाली थी कवच। और कवच प्रणाली सब कुछ ठीक है, बस दिक्कत है कि यह जल्द से जल्द सारे रूट पर जैसे ही लग जाएगी, यह अपना परिणाम, अपना सकारात्मक परिणाम दिखाएगी कि दुर्घटना नहीं होगी। तो अभी तो फिलहाल स्थिति क्या थी हमने देख ली, क्या होता है देख लिया, लेकिन इसके पहले अभी देखें कुछ दुर्घटनाएं हुई। जो बड़ी एक दुर्घटना थी पिछले साल 2023 की, कि शालीमार चेन्नई कोरोमंडल एक्सप्रेस जो थी वह किससे टकराई, एक मालगाड़ी से। और उसके बाद एक तो इनके टकराने से जान माल का नुकसान हुआ, कई लोग मारे गए। उसके बाद इसके कुछ डब्बे बगल वाली पटरी पर आ गए और उसकी वजह से बेंगलुरु हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस भी उसके चपेट में आ गई। और इस तरह से देखा जाए तो तीन ट्रेनों के बीच में यह दुर्घटना हुई और सैकड़ों लोग इसमें मारे गए थे। और यह कहाँ हुआ था, उड़ीसा बालासोर में। इसी की तरह 2022 में बीकानेर गुवाहाटी एक्सप्रेस में ट्रेन पटरी से उतर गई थी। इसी के तहत फिर 2020 में देखें तो कोरोना काल के दौरान औरंगाबाद के पास मालगाड़ी की चपेट में कई लोग आ गए थे। तो कई दुर्घटनाएं हर साल हम ट्रेन की देखते रहते हैं और यह प्रणाली अपने आप में बहुत बेहतर है। बस आवश्यकता है कि यह सारे रूट पर लग जाए और जिस प्रकार से यह त्रुटि रहित बताई जा रही है, यानी कि दस हज़ार में दस हज़ार साल में एक बार त्रुटि यह दे सकता है, तो उस हिसाब से अब आने वाले समय में हम देखेंगे इसका क्या विकास होता है, क्या इसका विस्तार होता है, और जो भी अपडेट होगा आपको हम बताएंगे। फिलहाल के लिए आज का अभ्यास प्रश्न है कि कवच प्रणाली निम्नलिखित में से किस सुरक्षा मानक पर आधारित है? सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल एक, सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल दो, सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल तीन या सेफ्टी इंटीग्रिटी लेवल चार। आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, क्योंकि जब आप जवाब देते हैं तो हमें और बेहतर करने की प्रेरणा मिलती है। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।